अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही यूनिक रेसिपी आज शेयर कर देती हूँ, palak ki chaat या पालक की सेव जो भी कह लो, बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से हम इसे बनाएंगे। सात से आठ आलू उबाल लीजिए और हरी धनिया काफ़ी सारी ऐड कर देना है। साथ ही केचप ऐड कर दीजिए तीन से चार चम्मच, चाट मसाला भी तीन चम्मच और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नॉर्मल सी ग्रीन चटनी है ये, यानी काफ़ी सारी हरी धनिया, दो से तीन स्टैंड पुदीने के और लहसुन छिलकों के साथ थोड़ा सा अदरक, हरी मिर्च और एक चम्मच ज़ीरा। बस इसी का ब्लेंड करके हमें तीन से चार चम्मच यूज़ करना है, जितना भी आप तीखा पसंद करते हो उस हिसाब से। मिला लीजिए, डो तैयार है। स्लरी के लिए हमें बेसन ऐड कर देना है, तीन कप बेसन ऐड कर दीजिए, हरी धनिया और नमक ऐड कर देना है, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर दीजिए और हल्दी हाफ टी स्पून। नमक ऐड करके इसे बहुत अच्छे से विस्क कर लेना है। पत्ता लीजिए, पत्ते को पहले ही धो के फिर हमें इसे सुखा लेना है और या तो फिर आप जल्दी हो तो पोंछ लीजिए। एक एक पत्ते को इस तरीके से रख देना है। मैंने भी देख लीजिए बहुत अच्छे से धो के रख दी हूँ सूखने के लिए। अब एक पत्ते को उठाना है, अब एक पत्ते को उठाना है और उसमें यही फिलिंग ऐड कर देना है जो आलू वाली अभी हमने बनाए। बस हल्का सा प्रेस करते हुए ऐड करिए, थोड़ा ज़्यादा अगर पसंद हो तो थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करिए। उसके ऊपर दूसरे उतने ही नाप की हमें ते रख देना है और हल्का हल्का प्रेस कर दीजिए। इजीली स्टिक हो जाएगा क्योंकि ये आलू का डो है, थोड़ा बहुत गीला होता है, आराम से स्टिक हो जाएगा। सारे पीसेस को बना के रेडी कर लीजिए। बड़े पत्तों के साथ बड़ा, छोटे पत्ते के साथ छोटा, यानी सारी साइज़ जो है एक साथ रखिए, ज़्यादा छोटा बड़ा नहीं रखना है हमें। अब उसी स्लरी में हमें डिप करना है और स्लरी थोड़ी सी हमें गाढ़ी ही रखना है, बहुत ज़्यादा रनी नहीं रखिए। ऑयल हीट हो जाए उसके बाद डायरेक्टली ऐड कर दीजिए पैन में। पहले नीचे रहेगा, धीरे धीरे वो अपने आप ऊपर आ जाएगा ऑयल के टेम्परेचर के हिसाब से। और दोनों साइड से क्रिस्पी होना बहुत ज़रूरी है, तभी चाट में असली मज़ा आएगा। एक साइड से जब हल्का परफेक्ट गोल्डन टर्न हो जाए फिर दूसरी साइड से भी फ्लिप करके हमें कर लेना है और निकाल लीजिए, पूरा ऑयल सेपरेट कर लेना है। बूंदी भी बना लेते हैं, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो बनाएं या स्किप कर लीजिए। उसी में ऐड करके थोड़ा बहुत फिर हमें इसे रिमूव कर लेना है क्रिस्पी टर्न होने के बाद। प्लेस कर लीजिए तो चाट की तरह हम इसे बनाएंगे। हर जगह पहले प्लेस कर लेना है। उसके ऊपर सबसे पहले आएगी दही, ये नॉर्मल दही है, मीठी दही नहीं है। और वही चटनी ऐड कर दीजिए, यानी ग्रीन चटनी जो हमने ब्लेंड किए थे उसे स्प्रेड कर लीजिए। बूंदी ऐड कर देना है जो अभी हमने बनाए और साथ ही सेव ऐड कर दीजिए। सेव की क्वांटिटी ज़्यादा रखिए, काफ़ी अच्छा लगता है इस चाट में। बस कर लेंगे इसे सर्व। बहुत ही टेस्टी है, ज़रूर ट्राई करिए और चैनल पे न्यू हो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह हाफिज़।